नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त दुर्गा और दोस्तों आपका अपना यूट्यूब चैनल NAYA JAANKARI में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको एक बहुत ही काम की चीज़ बताने वाला हूं जो कि दोस्तों आप अभी तक यूट्यूब में नहीं देखे होंगे। दोस्तों मैं आज आपको बताऊंगा कि आपके आधार नंबर कौन-कौन से बैंक से लिंक है, दोस्तों आपको क्लियर पता चल जाएगा। यानी कि दोस्तों देखने को मिलता है हम कुछ भी सरकारी स्कीम के लिए अपना आधार कार्ड का फ़ोटो कॉपी दे देते हैं और दोस्तों हमारे अकाउंट में बैलेंस आ जाता है, लेकिन हमें ये पता नहीं चलता कि हमारे कौन से बैंक अकाउंट में पैसा आया है। यानी कि दोस्तों एक सिस्टम है जिसके माध्यम से सरकार का कुछ भी योजना का जो पे आउट रहता है वो आधार कार्ड के माध्यम से ही वहाँ से आउटपुट किया जाता है। तो दोस्तों ये सीधे हमारे ऑटोमेटिक जिस खाता से प्राथमिकता में लिंक रहता है उसी खाता में हमारा बैलेंस आ जाता है, चाहे वो गैस सब्सिडी हो या फिर दोस्तों PM आवास योजना हो या ऐसे कई स्कीम है जो सरकार देती है हमें दोस्तों, जैसे कि रोजगार गारंटी में पैसा भी डाला जाता है। तो दोस्तों हमारा किस खाता में आता है हमको पता नहीं चलता, हम दूसरे खातों को चेक करते रहते हैं। तो दोस्तों वो आपके जिस खाता पे आपका आधार नंबर लिंक रहता है उसी खाता में जाता है। तो उसको आप कैसे चेक कर सकते हैं, यानी कि दोस्तों आप, आप अपने आधार कार्ड के नंबर से कौन-कौन से बैंक लिंक है वो आप चेक कर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखें। दोस्तों सबसे पहले आपको गूगल क्रोम ओपन करना है अपने मोबाइल पे ही। उसके बाद दोस्तों वहाँ पे आपको आधार कार्ड का मेन वेबसाइट लिखना है, यानी कि U I D A I type करना है और सर्च करना है। सर्च करने पर दोस्तों आपको ऊपर के ही ऑप्शन में जाना है। दोस्तों ये वो वेबसाइट है जिसके माध्यम जहाँ जा करके हम अपना आधार कार्ड डाउनलोड करते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको आधार सर्विस ढूंढना है। तो ये रहा दोस्तों, यहाँ पे आधार सर्विस में आपको टच करना है। टच करने के बाद दोस्तों यहाँ पे अगला इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पे मेरा नेटवर्क स्लो होने के कारण थोड़ा समय लग रहा है। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं बहुत सारा ऑप्शन दिया हुआ है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको जाना है, देखिए आधार लिंकिंग स्टेटस लिखा है, वहाँ पे आपको जाना है और उसमें दोस्तों आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पे देख सक देख सकते हैं नीचे में दो ऑप्शन मिलेगा, आधार नंबर और वर्चुअल आईडी, वर्चुअल आईडी। तो दोस्तों आप अपना आधार, आपका अपना यहाँ पे आधार नंबर इंटर करना है और नहीं है दोस्तों तो वर्चुअल आईडी जो होगा वो भी यहाँ पर इंटर कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आधार नंबर इंटर करते हैं। देखिए मैं अपना आधार नंबर यहाँ पे इंटर करके आपको दिखाता हूँ कि मेरा जो खाता नंबर है, मेरा जो आधार कार्ड है कौन से खाता से लिंक है, मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। उसके बाद दोस्तों नीचे में आप देखेंगे तो यहाँ पे कैप्चर कोड दिया है, यानी कि सिक्योरिटी कोड दिया है। तो उसको दोस्तों जैसा है वैसा आपको डालना है। स्मॉल है तो स्मॉल डालना है, बड़ा अक्षर में है तो बड़ा अक्षर में डालना है, जैसा है वैसे आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ज़रूरी है आपको जो आधार से आपका लिंक है वो वाला मोबाइल आपके हाथ में होना चाहिए। तो यहाँ पे दोस्तों सेंड ओटीपी करना है।
सेंड ओटीपी करने के बाद दोस्तों आपके मोबाइल पर वो ओटीपी जाएगा, उससे उसके माध्यम से दोस्तों आपको वेरीफाइड यहाँ पे करना होगा। तो यहाँ पे दोस्तों मेरा नेट स्लो होने के कारण समय लग रहा है। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं ग्रीन कलर में आ गया है OTP send to your registered mobile number, check your mobile. तो दोस्तों यहाँ पे अभी थोड़ा वेट कर लेते हैं, अभी तक आया नहीं है ओटीपी। देखिए दोस्तों स्क्रीन पे देख सकते हैं ओटीपी आ चुका है सात सौ चार ट्रिपल सेवन। तो वहाँ पे दोस्तों अपना ओटीपी यहाँ पे हमें इंटर कर देना होता है सात सौ चार ट्रिपल सेवन। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सबमिट में क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करते ही दोस्तों आपका जो रिज़ल्ट है वो यहाँ पे दिखा देगा। देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे congratulation your Aadhaar bank mapping has been done. ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आधार नंबर जो लास्ट का फोर डिजिट दिखा रहा है और बैंक लिंकिंग स्टेटस एक्टिव दिखा रहा है दोस्तों। और कब से लिंक है तो छब्बीस दस दो हज़ार अठारह से लिंक है। और कौन से बैंक में है दोस्तों, तो यहाँ पे साफ साफ लिख दिया है, देख सकते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, यानी कि मेरा जो आधार नंबर दोस्तों स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से लिंक है। मेरा जो भी शासकीय शासन तरफ से जो भी पैसा आएगा, कुछ भी स्कीम का पैसा आएगा दोस्तों, तो मेरा सीधा एस बी I account में ही जाएगा। तो दोस्तों इससे कन्फर्म पता चल जाता है। यदि दोस्तों आपको भी अपने संबंध का शंका दूर करना है तो आप ऐसे दोस्तों जो मैं स्टेप बताया आपको, इस स्टेप के माध्यम से आप पता कर सकते हैं कि आपका आधार नंबर कौन से बैंक में लिंक है, आप आसानी से पता कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा, जो भी दोस्तों मैं वीडियो बना, बनाता हूँ जेन्युइन वीडियो रहता है, कोई फेक वीडियो नहीं रहता है। आपको दिक्कत होती है दोस्तों जानकारी स्पष्ट नहीं होने में, तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं बाकायदा आपको अपने आपके सवालों का जवाब दूंगा। वीडियो देखने के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।